नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube चैनल पर। और दोस्तों आज के वीडियो में हम सीखेंगे अपने कॉम्पिटिटर को एनालाइज करना, यानी कि हमारा कॉम्पिटिटर कौन है। दोस्तों आपको पता ही होगा कि अगर आपकी वेबसाइट रैंक नहीं कर रही है, आप वेबसाइट पे काम कर रहे हैं, आर्टिकल लिख रहे हैं, पोस्ट लिख रहे हैं और आपको लगता है कि मेरी वेबसाइट काम नहीं कर रही है ठीक से, यानी कि रैंक नहीं हो पा रही है, तो दोस्तों इसका एक सिंपल सा आंसर आपको मिल जाता है। तो आपको क्या करना पड़ता है दोस्तों, सबसे पहले आपको अपने कॉम्पिटिटर को एनालाइज करना होता है, यानी कि आपको अपने कॉम्पिटिटर के Backlinks, आर्टिकल्स एंड उनके जो पोस्ट होते हैं और जो कीवर्ड्स होते हैं उन पे आपको काम करना होता है। कॉम्पिटिटर का मतलब आपको पता ही होगा कि जिस टॉपिक पे आप बात कर रहे हैं उस टॉपिक पे और भी कंपनीज और भी बंदा बात करता है, तो वो क्या करता है कि वो आपसे आगे है, तो आपको उनके कीवर्ड्स, उनके बैकलिंक, उनके टॉप पेजेस, इन सब पे आपको काम करना होता है। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में फाइनल हम यही करेंगे, अपने कॉम्पिटिटर की पहचान करेंगे हम, यानी कि हमारे जितने भी कॉम्पिटिटर हैं उनके लिस्ट निकाल के आपको उनके कीवर्ड, टॉप पेजेस, Backlinks, इन सब पे आपको काम करना है। तो दोस्तों आज मैं आपको बताऊंगा ahrefs टूल से। तो यहाँ पे दोस्तों साइट एक्सप्लोर में करता हूँ। साइट एक्सप्लोर पे करने के बाद मैं यहाँ पे एक वेबसाइट को डाल के आपको दिखा देता हूँ। तो दोस्तों यहाँ पे मैंने डाल दिया W W dot digital Vidya dot com. दोस्तों इस वेबसाइट को आप लोग सभी जानते हैं, ये दोस्तों डिजिटल मार्केटिंग की सर्विस देते हैं ऑनलाइन। तो यहाँ पे दोस्तों जैसे मैंने यहाँ पे डिजिटल विद्या डॉट कॉम डाला, तो अब इनके हम जो कॉम्पिटिटर हैं, इनके जो आसपास कीवर्ड जिनके रैंकर हैं जिस वेबसाइट के, उन वेबसाइट या उन कंपनीज़ को हम आज यहाँ पे फाइंड करेंगे। तो यहाँ पे दोस्तों सिंपली आपको क्या करना है, अपनी वेबसाइट को आपको यहाँ पे डालना है, यानी कि आपकी जो भी कंपनीज़ हैं, आपकी जो भी वेबसाइट है, वो आपको यहाँ पे डालना है। डालने के बाद दोस्तों आपको यहाँ पे सिंपली सर्च करना है। अब सर्च करने के बाद दोस्तों आपको क्या करना है, यहाँ पे नीचे आएगा कॉम्पिटिटर डोमेन्स करके, तो हमें यहाँ पर राइट क्लिक करना है और नेक्स्ट टैब में ओपन कर देना है। जब हम यहाँ पे नेक्स्ट टैब में ओपन करेंगे तो यहाँ पे दोस्तों हमारे जितने भी कॉम्पिटिटर हैं उनके जो कॉमन कीवर्ड होते हैं, डोमेन होते हैं, वो सारा यहाँ पे आपको शो होने लग जाता है। तो दोस्तों यहाँ पे आप देख पा रहे हैं कि यहाँ पे कॉमन कीवर्ड कितने हैं। तो कॉमन कीवर्ड आपको यहाँ पे कितने दिख रहे हैं, तीन हज़ार एक सौ छः कीवर्ड यहाँ पे कॉमन है, यानी कि जो ये वेबसाइट है इस वेबसाइट की कीवर्ड और इस वेबसाइट की कीवर्ड कितने मैच कर रहे हैं, तीन हज़ार एक सौ छः कीवर्ड। यानी कि दोस्तों ये आपका मेन कॉम्पिटिटर हो गया। जिस कैटेगरी पे आप बात कर रहे हैं, जिस टॉपिक पे दोस्तों आप बात कर रहे हैं, उस टॉपिक या उस कैटेगरीज पे दोस्तों ये वाली वेबसाइट जो है यहाँ पे ये भी बात करते हैं। तो आपको क्या करना है दोस्तों, सिंपली आपको क्या करना है, इनके जितने भी कीवर्ड हैं, जितने भी Backlinks हैं इन पे आपको काम करना है। तो सबसे पहले दोस्तों आपको क्या करना है, इन वेबसाइट के जितने भी आपकी कॉम्पिटिटर हैं इनकी आपको एक फ़ाइल बनानी है। एक्सेल में आपको ये सब एक करके कॉपी करके नोट करना है। उसके बाद दोस्तों आपको क्या करना है कि इस वेबसाइट को आपको यहाँ से कॉपी करना है। कॉपी करने के बाद दोस्तों आपको यहाँ पे साइट एक्सप्लोर पे क्लिक करना है और साइट एक्सप्लोर पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको इस डोमेन को डाल देना है, देन सर्च करना है। जब आप यहाँ पे सर्च करोगे तो सर्च करने के बाद दोस्तों हमें यहाँ पे इस वेबसाइट के backlink, top pages, ranking, keyword, ये सारे डिटेल्स आपको यहाँ पे मिल जाते हैं। तो यहाँ पे दोस्तों आप देख पा रहे हैं कि जो ऑर्गेनिक कीवर्ड है इस वेबसाइट के, यानी कि जो आपके कॉम्पिटिटर हैं उनके कितने सेवेंटी के ऑर्गेनिक कीवर्ड है और बैकलिंक कितने हैं ट्वेंटी सेवन के, ट्वेंटी सेवन थाउजेंड यहाँ पे इनके Backlinks हैं। तो आपको सिंपली क्या करना है, इस बैकलिंक पे आपको क्लिक करना है तो आपको सारे बैकलिंक शो होने लग जाएंगे। तो अभी यहाँ पे आपको क्या करना है, तो मैं यहाँ पे इस पे क्लिक करता हूँ और क्लिक करने के बाद दोस्तों इनके सारे Backlinks आपको निकालने हैं। एक एक करके आपको बैकलिंक निकालना है, चेक करना है, देन आपको भी उस पर बैकलिंक बनाने हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि इनके टोटल जो Backlinks हैं इनको आपको निकालना है और Backlinks पे आपको भी काम करना है। तो दोस्तों आप सोच सकते हैं कि जो आपकी कॉम्पिटिटर है, यानी कि जिस कंडीशन पे दोस्तों आपकी वेबसाइट है, सही रैंकिंग में है, सही डी ए चाहे पे ए जो भी है, उस कंडीशन में दोस्तों आपका कॉम्पिटिटर भी है, यानी कि आप सब बराबर में चल रहे हैं। तो आपको क्या करना है कि इनके बराबर में चलने के दोस्तों आपको इनके कीवर्ड, इनके टॉप पेजेस, इनके बैकलिंक से सब आपको निकालना पड़ता है, यानी कि आपकी सारी वेबसाइट आपको एनालाइज करना पड़ता है। ठीक है, अब यहाँ पे आपको क्या करना है, फिर यहाँ सब जगह आपको बैक करना होता है और देन यहाँ पे आपको यहाँ के क्या करना है, ऑर्गेनिक कीवर्ड पे क्लिक करना है। अब जब हम इस पे क्लिक करेंगे तो इनके सारे जो ऑर्गेनिक कीवर्ड है वो आपको यहाँ पे शो होने लग जाते हैं। तो आपको भी क्या करना है दोस्तों, इनके सारे keywords आपको निकालने हैं और इन पे आपको काम करना है, अच्छे से आपको काम करना है। तो दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं, जैसे इन्होंने यहाँ पे डिजिटल मार्केटिंग कोर्स हम सर्च करेंगे तो इनका यहाँ पर रैंक कितना है, फाइव पोजीशन पे है। तो आपको क्या करना है, डिजिटल मार्केटिंग कोर्स आप गूगल में सर्च करना है, इनकी वेबसाइट को ओपन करना है। ओपन करने के बाद दोस्तों इनकी जो आर्टिकल है, जो पेजेस है, उनको आपको एनालाइज करना है कि इस आर्टिकल में, इस पेज में क्या कमी रह गई है, कितने इन्होंने इमेज डाली हुई है, कितने इन्होंने कीवर्ड डाली हुए हैं, कितने वर्ड का इन्होंने आर्टिकल लिखा हुआ। दोस्तों अगर इन्होंने आर्टिकल लिखा है दो हज़ार वर्ड का, तो दोस्तों आप वहाँ पे तीन हज़ार वर्ड का आर्टिकल लिख सकते हैं। इससे गूगल को भी एक अच्छा सिग्नल जाएगा। तो आपको अगर कॉम्पिटिटर को आपको हराना है तो दोस्तों आपको ऐसे ही करके आप हरा सकते हैं। आप ऐसे नहीं हरा सकते कि आपने आर्टिकल लिखा डिजिटल मार्केटिंग कोर्स के ऊपर और इन्होंने लिखा यहाँ पे 2000 वर्ड का, आपने लिखा 1500 वर्ड का, तो ऐसा काम नहीं चलेगा। आपको इनसे आगे जाना है तो इनसे अच्छा करना होगा, ठीक है। ये बात आप नोट कर लीजिए और इस बात को आप अच्छे से समझ लीजिएगा। अगर हमें किसी से आगे जाना है तो उससे हमें अच्छा करना होगा, डेफिनेटली ये आप भी जानते हैं। तो यहाँ पे दोस्तों आपको क्या करना है, सबसे पहले मैं आपको फिर बता देता हूँ, सारे जितने भी डोमेन्स हैं इनको आपको कॉपी करके एक्सेल में एक फ़ाइल बनानी है। इनके सारे जो keywords हैं, जितने भी Backlinks हैं, ये सारे निकाल के आपको एक्सेल फाइल में नोट करने रख देना है। उसके बाद जब आप ये सब कर दोगे तब जाके आपको सारे वेबसाइट को एनालाइज करना है, अच्छे से देखना है क्या क्या keywords हैं, क्या क्या इमेजेस हैं, कितने वर्ड के आर्टिकल लिखे हुए हैं, जितने भी SEO पॉइंट ऑफ व्यू से होता है उतने आपको यहाँ पे सब कुछ करना है। तो यहाँ पे दोस्तों सिंपली आज आपको मैंने बताया कि कैसे करके आपको अपने कॉम्पिटिटर की लिस्ट निकालनी है और निकाल के दोस्तों आपको उनकी वेबसाइट को एनालाइज करना है। तो यहाँ पे दोस्तों आप कर सकते हैं। तो दोस्तों आई होप यू कि आपको समझ में आ गया होगा कि कैसे करके मुझे ahrefs टूल से अपने कॉम्पिटिटर को एनालाइज करना है, अपने कॉम्पिटिटर की पहचान करना है, कौन से कीवर्ड पर रैंक कर रहा है, कौन-कौन से डोमेन्स हैं, कौन-कौन से बैकलिंक इन्होंने बनाई है, कहाँ-कहाँ पे इन्होंने बैकलिंक बनाए हैं, वहाँ पे जाके आपको भी बनाना है। यहाँ पे दोस्तों ahrefs टूल को आप भी बाई कर सकते हैं और ahrefs टूल से बाई करने से दोस्तों आपको यहाँ पे काफ़ी चीज़ें मिल जाते हैं। यहाँ पे मैं आपको बता देता हूँ, ahrefs टूल दोस्तों मैंने बाई किया था group buy SEO tool से, तो यहाँ पे आपको 300 का मिल जाता है। तो यहाँ पे दोस्तों आप भी ahrefs टूल को बाई कर सकते हैं। मैं यहाँ पे डिस्क्रिप्शन में इस टूल्स का लिंक दे दूंगा। यहाँ पे दोस्तों आप या तो आप डायरेक्टली गूगल में भी सर्च कर सकते हैं group S E O tool dot com करके। इस group buy SEO tool से दोस्तों आपको यहाँ पे 299 पर मंथ मिल जाता है, यानी कि 300 में आपको मिल जाता है वन मंथ के लिए। तो दोस्तों मैं आपसे एक रिक्वेस्ट करने चाहूँगा कि अभी तक आपने अगर हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ है तो प्लीज़ दोस्तों हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। दोस्तों फिर मिलेंगे हम एक और नेक्स्ट वीडियो में, तब तक दोस्तों अपना ख्याल रखिएगा। जय हिंद, वंदे मातरम।